सूरजपुर पिंजौर सुखोमाजरी बाईपास निर्माण कार्य लटकने से ट्रैफिक जाम से लोग परेशान हैं। छह साल से अधूरा है ये बाईपास, कालका में कहा कांग्रेस प्रदेश महासचिव महिला पवन कुमारी शर्मा ने। कांग्रेस प्रदेश महासचिव महिला पवन कुमारी शर्मा ने कालका में शनिवार को कहा कि 25 किलोमीटर दूर चंडीगढ़ से कालका आने के लिए एचएमटी तक तो मात्र 35 मिनट का समय लगता है, लेकिन पिंजौर मल्ला मोड़ से कालका श्री काली माता मंदिर तक मात्र 6 किलोमीटर का रास्ता तय करने में पौना घंटे से एक घंटे का समय लगता है। इसी जाम से डरकर अब तो उपमंडल स्तर के कालका आने वाले अधिकारी भी पिंजौर कालका शहरों में आने से कतराने लगे हैं। वो भी पिंजौर कालका परवाणु बाईपास से होकर गुजरते हैं। यही नहीं, Himachal bus transport Chandigarh CTU roadways बसों ने भी पिंजौर कालका शहर के अंदर आने से किनारा कर लिया है। सरकार द्वारा पांच बार निर्माण का समय अवधि बढ़ाने के बावजूद भी सूरजपुर पिंजौर सुखोमाजरी बाईपास निर्माण अभी भी अधूरा है। उन्होंने कहा कि केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने 1 मई 2017 को बाईपास की आधारशिला रखते हुए इसे दो वर्ष में पूरा होने का आश्वासन दिया था, लेकिन लगभग छः वर्ष बाद भी निर्माण कार्य अधूरा पड़ा है। पिंजौर नालागढ़ रोड रेलवे फाटक पर निर्माणाधीन आरओबी निर्माण कार्य भी कछुआ चाल से चल रहा है। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश के औद्योगिक क्षेत्र बद्दी बरोटीवाला नालागढ़ के भारी वाहनों के कारण ट्रैफिक जाम से विशेषकर पिंजौरवासी बेहद परेशान हैं। उन्होंने कहा कि इतना ही नहीं, पिंजौर कालका परवाणु बाईपास का भी पिंजौर कालका वासियों को कोई लाभ नहीं मिल रहा, क्योंकि बाईपास से पिंजौर कालका और परवाणु शहरों को सीधे कनेक्टिविटी नहीं है। मजबूरन लोगों को बाईपास की बजाय पिंजौर कालका पुराने नेशनल हाईवे से ही गुजरना पड़ता है, जबकि सरकार ने पिंजौर कालका वासियों की बाईपास निर्माण के लिए उनकी ज़मीनें अधिग्रहण की थी। लोगों ने जाम से निजात दिलाने के लिए पिंजौर के घाटीवाला, कालका के टिपरा और परवाणु की मंडी के समीप बाईपास पर सीधा कट देने की मांग की है, ताकि परवाणु तक के वाहन बाईपास का उचित प्रयोग कर सकें और शहरों के भीतर जाम न लग पाए।